Good morning tenth class. The tribute यानी श्रद्धांजलि लेसन हम देख रहे थे। श्रद्धांजलि लेसन का प्रमुख जो घट पात्र है वो बाबुली है। दास बेनहूर या नारायण दास द्वारा रचित इस कहानी में बहुत ही शानदार ढंग से ये दिखाया गया है कि किस प्रकार एक परिवार जब टूटता है, बिखरता है, अलग होता है तो कैसा माहौल और किस प्रकार उस परिवार के सदस्यों के हृदयों पर आघात पहुँचता है, ये इसमें दिखाया गया है। और एक भाई का भाई के प्रति प्रेम किस प्रकार रहे वो इस पार्ट्स में झलकता है। यहाँ तक हम देख लिए थे, उससे आगे देखिए। वो पुराने बातों को याद करते हुए बोल रहा है, where is the heart gone, वह हृदय कहाँ चला गया। देखिए ध्यान से, वह हृदय कहाँ चला गया मतलब उस हृदय में क्या बसता था, उसका होम, उसका घर बसता था और उसके भाई बसते थे, यानी खासकर एल्डर ब्रदर, बड़ा भाई, एल्डर ब्रदर, वो हृदय कहाँ चला गया। वेयर आर दोज डेज, वो बोल रहा है वे दिन कहाँ हैं, यानी वो दिन, पुराने वाले दिन कहाँ चले गए। Where has that spontaneity of feeling gone, वो कह रहा है कि भावनाओं के प्रति जो स्पॉन्टेनिटी थी, यानी एक तरीके से वो ये कह रहा है कि जिस लिखा उसने फीलिंग्स की भावनाओं की जो सजगता थी, स्पॉन्टेनिटी सजगता, रुचि भी कह सकते हैं आप, कि फीलिंग्स यानी भावनाओं की जो सजगता रुचि थी वो कहाँ चली गई, यानी वो भावनाएँ कहाँ चली गई। आई जस्ट कांट अंडरस्टैंड, बोल रहा है मैं बिल्कुल भी नहीं समझ पा रहा। How a stranger could all of a sudden, कि वो कह रहा है कि मैं ये नहीं समझ पा रहा कि किस प्रकार a stranger could all of a sudden, कि किस प्रकार एक अजनबी व्यक्ति, सडन का अर्थ है अचानक, बिकम बन जाता है, सो इंटीमेट। कह रहा है कि मैं इस बात को नहीं समझ पा रहा कि किस प्रकार एक अजनबी व्यक्ति <clears throat> इंटीमेट का अर्थ होता है समीप रहना, पास आना, कि किस प्रकार एक अजनबी व्यक्ति इतने पास आ जाता है। ओनली शेयरिंग, केवल साझा करके, क्या ए लिटिल थोड़ी सी warmth by giving a silent promise of keeping close. वो कह रहा है वार्मथ बोल रहा है और साथ में इसने दिया है by giving a silent promise कि समीप रहने का शांत वायदा करना, साइलेंट प्रॉमिस बिल्कुल शांत वायदा करके, और लिटिल थोड़ी सी वार्मथ, वार्मथ का अर्थ होता है प्रेम भावना। क्या होता है जी? प्रेम भावना, कि थोड़ी सी प्रेम भावना दिखाकर, कीपिंग क्लोज पास रह के, पास रहने का, साइलेंट प्रॉमिस करके और थोड़ी सी प्रेम भावना दिखा के कैसे एक अजनबी हमारे इतने समीप आ जाता है। यानी वो ये अपनी पत्नी के लिए कह रहा है कि किस प्रकार एक अजनबी जो एक वादा करे कि वो आपके साथ रहेगा और थोड़ी सी प्रेम भावना दिखाए और वो आपके करीब आ जाता है। जहां आपने 18 से लेके 25 वर्ष तक बिताए, लगभग 20-25 वर्ष बिताए, जिन भाइयों के बीच, जिस परिवार में, जिस घर में, जिस माँ के साथ, वो आपके अजनबी हो जाते हैं और एक अजनबी आपके इतने करीब आ जाता है। ये बात वो कह रहा है कि मैं समझ नहीं पा रहा। वो इसलिए कह रहा है क्योंकि बाबुली की पत्नी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि बाबुली के घर का बंटवारा कल की बजाय आज हो जाए। वो तो सिर्फ उनके शेयर यानी हिस्से में इंटरेस्टेड है, उस धन में इंटरेस्टेड है कि कितना पैसा उनको मिलेगा। और उसने पहले तैयार भी कर रखा कि हम फ्रिज खरीदेंगे, स्कूटर खरीदेंगे, etcetera etcetera. But I became my normal self in twin days. Twin का अर्थ होता है, वैसे तो जुड़वा होता है, लेकिन यहाँ ट्विन का अर्थ है दो दिन। वो कह रहा है परंतु दो दिनों में मैंने स्वयं को क्या कर लिया, नॉर्मल सेल्फ का अर्थ होता है सामान्य स्थिति में ढाल लिया। यानी वो उस पत्र के दो तीन दिन बाद गांव जा रहा है तो अगले दो दिन में वो अपने आप को सामान्य जो स्वभाव है उसमें ढाले लेता है। I grew used to what had been a shock. वो कह रहा है कि अगले दो तीन दिन में मैं अपने आप को सामान्य ढाल लेता हूँ। और साथ में उसने ये भी कहा, क्या कहा है, I grew used to what had been a shock. Shock का अर्थ होता है जी सदमा। वो कह रहा है कि आई मैं, आई यानी कि मैं had been a shock what had been a shock वो कह रहा है कि मैं जिसे सदमा कहते हैं, उसका क्या हो गया? यूज़ टू हो गया। यूज़ टू का अर्थ होता है आदि होना। दोबारा देखिए आई ग्रू यूज़ टू कि मैं आदि हो गया। What had been a shock जिसको सदमा कहते हैं या आघात कहते हैं, उस आघात का ये मुझे बहुत बड़ा आघात लगा। वो ये कह रहा है कि मेरे घर का बंटवारा हो रहा है। तो वो कह रहा है कि जिसको आघात कहते हैं आप, मैं उसका क्या हो गया? यूज़ टू हो गया, आदि हो गया। लेटर ऑन बाद में इन द मार्केट प्लेस यानी इसके बाद वे बाज़ार जाते हैं, यानी बाज़ार में keeping pace with my wife keeping pace Y का अर्थ होता है कीपिंग पेस का अर्थ होता है कदम दर कदम मिला के चलना। वो अपनी पत्नी के साथ कदम मिलाते हुए चल रहा था। इंक्वायर हमने पूछताछ की अबाउट द प्राइसेस मूल्यों के बारे में ऑफ़ द डिफरेंट थिंग्स उन विभिन्न चीज़ों के। सी इंटेंटेड इंटेंटेड का अर्थ है इरादा टू बाई यानी खरीदना। जो जो चीज़ें वो खरीदना चाहती थी, जो उसका इरादा था, जो उसने योजना बनाई थी, हमने उन उन चीज़ों के क्या पता किए? <clears throat> बाज़ार में मूल्य पता किए कि किसकी कितनी कीमत होगी। बाइंग ए फ्रिज कि हम एक फ्रिज खरीदेंगे वॉज़ ऑलमोस्ट सर्टेन सर्टेन का अर्थ होता है जी निश्चित या सुनिश्चित, कि ये पक्का हो गया था, तय हो गया था, आप तय कह सकते हैं कि एक फ्रिज खरीदा जाएगा। ए सेकंड हैंड स्कूटर और एक पुराना, सेकंड हैंड का अर्थ है पुराना, याद रखना यदि सेकंड हैंड के आगे इंफॉर्मेशन शब्द आ जाए, ये कहा जाए कि सेकंड हैंड इंफॉर्मेशन, इसका मतलब होता है सुनी सुनाई बात। और सेकंड हैंड स्कूटर फोन आप सब जानते हैं कि पुराना जो रहता है उसको कहते हैं। तो फ्रिज फाइनल हो गया, स्कूटर फाइनल हो गया, स्टूडियो सेट कि एक स्टूडियो सेट भी खरीदा जाएगा, वो भी फाइनल हो गया। स्टूडियो सेट का अर्थ होता है जिससे संगीत, वो कैसेट वगैरह डाल के गाना सुनते हैं। उस समय आप सब जानते हैं M P three M P four का ज़माना था ही नहीं, तो स्टीरियो चलते थे। ये टेप रिकॉर्डर की तरह ही होता है। सम गोल्ड ऑर्नामेंट्स और कुछ सोने के जवाहरात खरीदे जाएँगे, यानी कुछ सोने के आभूषण खरीदे जाएँगे, ये तय रहा। आभूषण तो खरीदने थे, स्वाभाविक बात है, एक महिला उस लिस्ट को बना रही है। I prepared a list of all the prices, मैंने तैयार कर दी एक लिस्ट सभी जितने जितने पैसे लगेंगे उनकी। She kept reminding me about her intentions, उन्होंने केप्ट जारी रखा, रिमाइंडिंग याद दिलाना, मी का अर्थ है मुझे, अबाउट के बारे में, हर अपने इंटेंशन का अर्थ है इरादे।
बार बार उन्होंने मुझे अपने इरादों के बारे में याद दिलाता दिलाती रही कि इस प्रकार मेरी योजना है, हम ये ये खरीदेंगे, ये सारी चीज़ें वो बताती रही। And showing lot of impatience impatience का अर्थ होता है अधीरता। यानी वो क्या दिखा रही थी? अधीरता दिखा रही थी। मानी वो क्या चाहती कि आज ही पैसा आ जाए, आज ही बंटवारा हो जाए, सुबह शाम को पैसा आ जाए और मैं सारी चीज़ें खरीद लूँ। अब वो कह रहा है it was Saturday afternoon ये जो है शनिवार की दोपहर का समय था। I left for my village और मैं मेरे गाँव के लिए चल दिया, क्योंकि संडे रहता है तो उस दिन वो बंटवारा भी हो जाए, इसलिए वो निकला है। द सेम बस आज भी मैं उसी बस से निकल रहा हूँ। वॉज there वहीं थी। इंस्पायरिंग वही बस है, जो पुरानी बस है, वो क्या कर रही थी? प्रेरित कर रही थी। किसको प्रेरित कर रही थी? In the tile the old familiar feeling वो कह रहा है कि वही पुरानी बस मुझे क्या कर रही थी? प्रेरित कर रही थी। किसको प्रेरित कर रही देखिए, ओल्ड का अर्थ है पुरानी, फैमिलियर का अर्थ है परिचित और फीलिंग का अर्थ है भावनाएँ कि वही बस जो पुरानी परिचित भावनाओं को क्या कर रही थी, प्रेरित कर रही थी, वो बस वहाँ क्या थी, मौजूद थी। आई रस टू ऑक्यूपाई <clears throat> रस का अर्थ है तेज गति से आगे बढ़ना, दौड़ना नहीं है, दौड़ने में रनिंग वर्ड आ जाएगा फिर। इसमें क्या है कि आप अपने कदमों को तेज गति से बढ़ा रहे हैं, उसको कहते हैं rush. I rush to occupy occupy का अर्थ है प्राप्त करना, कि मैं प्राप्त करने के लिए तेज गति से आगे बढ़ा। क्या प्राप्त करना है? द सीट, सीट को प्राप्त करने के लिए। कौन सी सीट? जस्ट बिहाइंड, जो बिल्कुल पीछे थी, किसके? द ड्राइवर, ड्राइवर के ठीक पीछे वाली सीट को प्राप्त करने के लिए, क्योंकि वो सीट उसकी क्या है, फेवराइट सीट है। ये एक वजह रही है, जब वो भुवनेश्वर में पढ़ाई करता था उस समय भी वो इसी बस से जाता था, और जब वो इस बस से जाता था उस समय वो क्या करता था कि इसी सीट पे ड्राइवर के पीछे वाली जो सीट है उससे वो बैठ के जाता था। तो ये इसलिए उसकी यानी बाबुली की फेवराइट सीट ये थी। इन माई हरी, हरी का अर्थ है जल्दबाजी में, और मेरी जल्दबाजी में आई ब्रश्ड, ब्रश्ड का अर्थ है टकरा जाना, मैं टकरा गया। क्या टकरा गया मेरा? देखिए माई नी, मेरा जो नी जो है, मेरा जो घुटना है वो टकरा गया। किससे? अगेंस्ट द डोर, दरवाजे से टकरा गया। इट हर्ट मी, और जैसे ही वह टकराया और उससे मुझे क्या हुई? हर्ट का अर्थ है चोट लगना, और मुझे क्या लग गई? चोट लग गई। The brief case fell off, brief case का अर्थ होता है सूटकेस आप कह सकते हैं। वो कह रहा है कि मुझे चोट चोट लग गई और वो जो सूटकेस है वो गिर गया।
फेल ऑफ का अर्थ होता है गिर जाना, और वो जैसे ही सूटकेस गिरा तो वो खुल गया होगा। ऐसा रहता है कई बार कि वो सूटकेस ज़्यादा अच्छे ढंग से लॉक ना किया गया हो या फिर थोड़ा बहुत ढीला हो तो वो गिरने पे क्या होता है, वो खुल जाता है। The little packet containing the prasad, देखिए प्रसाद में <clears throat> पी बड़ा लिखा है, लॉर्ड में एल बड़ा लिखा है, लिंगराज ये उनके कुल देवता हैं या लोक देवता होंगे। वो कह रहा है कि द लिटिल पैकेट, वो छोटा सा पैकेट, कंटेनिंग का अर्थ है निहित, जिसमें था प्रसाद था भगवान लिंगराज का, meant for my dear mother, meant for का अर्थ होता है अभिप्राय, कि लिंगराज का प्रसाद जो मैं अपनी प्रिय माँ के लिए लेके जा रहा था वो प्रसाद भी वहाँ क्या हो गया, वो स्कैटर्ड बिखर गया ओवर द ग्राउंड ज़मीन पे। यानी स्वाभाविक बात है सूटकेस गिरी, सूटकेस ढीली होगी, अच्छे ढंग से लॉक नहीं की गई होगी, तो सूटकेस जैसे गिरी तो प्रसाद का पैकेट है वो भी बाहर आ गया, और प्रसाद का पैकेट बाहर आते ही क्या हो गया, वो प्रसाद जो है वो बिखर गई। कहाँ? ग्राउंड में बिखर गई, पेपर से निकल के। प्रसाद किसकी थी? लॉर्ड लिंगराज की, यानी उनके भगवान देव लिंगराज है, उनकी वो प्रसाद थी। I felt, और मैंने ऐसा महसूस किया, एज if मानो द एंटायर बस, पूरी की पूरी बस जो है, बस मतलब उस बस में बैठे यात्री, वॉज स्क्रीचिंग अलाउड द क्वेश्चन. मुझे तो ऐसा लग रहा था कि वो पूरी बस जो है, उस बस में बैठे जितने भी जो यात्री हैं, उस बस में बैठे जितने भी जो यात्री थे, वो क्या कर रहे थे, मुझसे अलाउड कर से जोर से द क्वेश्चन एक प्रश्न कर रहे थे। और स्क्रीचिंग का अर्थ होता है चित्कारना, चित्कार, यानी आप कह सकते हैं चीखते हुए, आ, किसी का अनादर करते हुए आप कुछ पूछें, वो ऐसे उसको बोलते हैं चित्कार। और उन्होंने क्या पूछा, आफ्टर हाउ मैनी इयर्स, कि कितने वर्ष बाद, यानी मैं वो बोल रहा है कि पिछले दो वर्ष से गया ही नहीं गाँव, आज जा रहा हूँ, तो जैसे वो प्रसाद बिक्री तो मुझे ऐसा लग रहा था मानो सभी यात्री ये पूछ रहे हैं कि कितने वर्ष बाद जा रहे हो dear. You have not bothered in the at least to retain the tender love you had in your heart for your home. वो कह रहा है मुझे ये लग रहा था कि वो सब लोग ये भी कह रहे हैं you have not bothered, bothered का अर्थ है परेशान होना, कि तुम तो इतने भी परेशान नहीं हुए, in the in the least to retain, वो कह रहा है लीस्ट का अर्थ है कम से कम, कि आप तो जो हैं इतने भी परेशान नहीं हुए कि आपने क्या नहीं किया, कम से कम the tender love you had in your heart. Tender का अर्थ होता है कोमल, अच्छा कि आपके हृदय में you had in your heart for your home वो कह रहा है कि आपके हृदय में प्रेम जो था, उस प्रेम को बनाए रखने में आपने क्या नहीं किया, बिल्कुल भी झंझट नहीं किया, बिल्कुल भी अपने आप को परेशान नहीं किया मतलब उस प्रेम को आप बना के नहीं रखे सके। इंस्टीड और उस प्रेम को बनाए रखने की बजाय you have sold it और आपने ये जो इट है ना, ये प्रेम के लिए आया, आपने उस प्रेम को बेच दिया, उस हृदय को बेच दिया, किसे? टू the butcher उस कसाई को। और यहाँ कसाई की संज्ञा स्वयं बाबूली ने किसको दी थी? अपनी पत्नी को। टू हेल्प योर सेल्फ आप अपनी मदद करने के लिए आपने वो हृदय उसे थमा दिया जो एक कसाई है, और वो आपको क्या बना रहा है? बिकम ए सिटी बाबू, ताकि वो आपकी शहरी बाबू बनने में हेल्प कर सके। मानी वो कह रहा है कि तुमने अपने आप को कसाई को बेच दिया, तुम एक शहरी बाबू बन सको। कर्स बी ऑन you अब फिर वो कह रहा है कि तुम पर कर्स है। कर्स का अर्थ होता है धिक्कार। वैसे कर्स का अर्थ बुरा चेतना भी होता है किसी के बारे में। जैसे आप बोलते हैं मे गॉड ब्लेस you वैसे ही कर्स जो है वो बुराई के लिए आता है, आप बुरा चाहें तब। लेकिन यहाँ धिक्कार है कि तुम्हारी इस इंसानियत पे धिक्कार है, इस सोच पे धिक्कार है। और इन्हीं विचारों के साथ I boarded the bus boarded का अर्थ है सवार होना we to लिखा है पास्ट सिंपल मैं सवार हो गया बस में कलेक्टिंग द ब्रीफ केस कि इसी विचार के साथ मैं बस में चढ़ गया, मैंने किसको समेटा? ब्रीफ केस को समेटा। एंड द कंटेंट सामग्री ऑफ द सोइल्ड पैकेट पैकेट का अर्थ है पैकेट और सोइल्ड का अर्थ है मिट्टी लगी हुई थी, कि जिस पैकेट पे मिट्टी लगी हुई थी, उस पैकेट को ही मैंने उठाया। Wearing a shameless smile for the cleaner and the conductor of the bus वो कह रहा है कि मैंने सूटकेस को और मिट्टी से सने हुए प्रसाद के पैकेट को उठाया और क्लीनर का अर्थ होता है खलासी, कि बस में जो साफ सफाई करता है उसको, और कंडक्टर का अर्थ होता है जो वो पैसे वगैरह इकट्ठे करता है उसको क्या दिखाई? एक सेमलेस स्माइल दी। सेमलेस का अर्थ होता है बेशर्मों की तरह स्माइल का अर्थ है मुस्कुराया वियरिंग का अर्थ होता है देना, प्रदान करना, कि वो भी मुझे देख रहे थे तो मैंने सामान उठाते उठाते उनकी तरफ एक लज्जाशील, बिल्कुल बेशर्मी सी मुस्कुराहट उनको दिखाई। ये अलग भाव वो महसूस कर रहा है, ऐसा पहले उनके साथ कभी नहीं हुआ। It was five in the evening शाम के पाँच बज चुके थे। When I got down जब मैं बस से नीचे उतरा। वो कह रहा है कि जब मैं बस से उतरा उसमें पाँच बज गए चुके थे।
I had written beforehand beforehand का अर्थ होता है पहले, क्योंकि मैंने पहले ही अपने भाई को लिख दिया था, इसलिए क्या है? My elder brother was there मेरा बड़ा भाई वहाँ था। टू मीट मुझे मिलने के लिए आया था एट द बस स्टॉप मिलना क्या, उसको लेने के लिए आया है, क्योंकि गाँव से बस स्टॉप जो है काफ़ी दूर है, गाँव थोड़ा अलग है, ढाणी वगैरह है वो वहाँ। He appeared a little tired वो थोड़े थके हुए दिखाई दे रहे थे और वोन आउट का अर्थ होता है घिसा हुआ। ऐसा लग रहा था कि वो बिल्कुल घिसे पिटे हैं, बिल्कुल कमज़ोर और परेशान लग रहे थे। और आते क्या कहा? Give that briefcase to me मुझे ये ब्रीफ केस दे दो। इस ऐसा कहा नहीं, औपचारिकता नहीं की। ये बोलते बोलते उसने लगभग वो ब्रीफ केस बाबूली के हाथ से छीन ली। देखना वही लिखा है शायद आगे। That must be heavy ये पक्की भारी होगी। He almost snatched it almost करता लगभग स्नैच छीन लेना इट ये ब्रीफ केस के लिए आया अवे फ्रॉम मी और लगभग इस ये बात बोलते बोलते उन्होंने सूटकेस मेरे हाथ से छीन ली मतलब सूटकेस को ले लिया। आई फॉरगोट मैं भूल गया even to touch his feet और आज तो ये पहली बार, हमेशा बाबूली अपने भाई के पैर छूता था, लेकिन और उस, आज उसके पैर वो जो है छूना वो भूल गया। This had never happen earlier ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। बाबूली जब नौकरी नहीं लगा था, नौकरी लग गया तब भी अपने भाई के पैर छूता था। He was walking in front of me भाई देखिए इस प्रकार ये रास्ता है, ये बस स्टॉप होगा, यहाँ विलेज है, तो वो ऐसे चल रहे हैं, भाई एल्डर ब्रदर आगे है, एल्डर ब्रदर आगे है और बाबूली जो है वो उसके पीछे पीछे चल रहा है। आगे देखिए, We were walking on the village road हम गांव की जो सड़क है उस पर चल रहे थे, डस्टी जो धूल भरी थी, एंड एवर द सेम और वो बिल्कुल वैसी ही थी जैसे पहले हुआ करती थी, मतलब टूटी फूटी पुरानी बस वो थी। इसे आगे हमें कल देखेंगे।